Hi welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number सेवन। तो सेवन में ऑलमोस्ट फोर पार्ट्स हैं, तो इसमें पहला पार्ट हमने लिखा है यहाँ पर। चलिए सॉल्व करते हैं इसको। क्या करना है, सिंप्लीफाई द फॉलोइंग। तो इसको सिंप्लीफाई करना है, ठीक है। ये कॉम्प्लेक्स फॉर्म में दिया हुआ है, इसको सिंपल बनाना है, ठीक है। तो कैसे बनाएंगे सिंपल, तो जितने भी Exponents के रूल हैं वो सारा यूज करना होगा यहाँ पे, जहाँ पे सुटेबल होगा उस तरीके से, ठीक है। चलिए हम इस्तेमाल करते हैं यहाँ पर और सॉल्व करते हैं। हमारे पास है three to the power n multiplied by nine to the power n plus one whole upon three to the power n minus one multiplied by nine to the power n minus one. करना क्या होगा कि हमें अलग अलग, मतलब कि जो सेम नंबर्स हैं नीचे, जैसे थ्री यहाँ पर बेस है, यहाँ भी थ्री बेस है, तो इन दोनों को एक साथ हम सॉल्व कर सकते हैं। और यहाँ पे देखिए नाइन बेस है और यहाँ नाइन बेस है, तो इन दोनों को एक साथ सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो हमें क्या मिलेगा, हम यदि उसको ऐसे लिखेंगे तो क्या मिलेगा, three to the power n whole upon three to the power n minus one मिल जाएगा, मल्टीप्लाइड बाई यहाँ पर सेपरेट कर लेंगे तो मिलेगा हमें nine to the power n minus n plus one whole upon nine to the power n minus one. हमने सेपरेट कर लिया। अब यहाँ पर हम जानते हैं कैसा फॉर्मूला लगाएंगे, a to the power m upon a to the power n यदि रहता है तो हम न्यूमरेटर का जो एक्सपोनेंट होता है मतलब एम, उसमें से माइनस कर देते हैं डिनोमिनेटर का जो एक्सपोनेंट होता है उससे, मीन्स ये हो जाता है a to the power m minus n. तो यहाँ पर वही काम करेंगे, three to the power n minus n minus और ब्रैकेट के अंदर लिखेंगे n minus one, n minus one, क्योंकि ये दो टर्म्स हैं इसलिए हम ब्रैकेट के अंदर लिख रहे हैं, ठीक है। हमेशा आप भी ऐसा करिएगा। मल्टीप्लाइड बाई यहाँ पे हो जाएगा नाइन टू दी पावर, ऊपर वाला टर्म है एन प्लस वन, ठीक है, इसमें से माइनस करेंगे एन माइनस वन, तो ब्रैकेट में लेकर के माइनस करेंगे। अब यहाँ सॉल्व कर लेंगे तो ब्रैकेट ओपन करेंगे तो क्या मिलेगा, एन माइनस, देखिए माइनस मल्टीप्लाई होगा जब यहाँ पे तो मिलेगा माइनस एन, फिर माइनस माइनस यहाँ पे प्लस हो जाएगा तो प्लस वन मल्टीप्लाइड बाई यहाँ पे हो जाएगा नाइन टू दी पावर, देखिए सॉल्व करते हैं तो नाइन प्लस वन माइनस, यहाँ पे माइनस मल्टीप्लाई करना पड़ेगा तो माइनस एन और माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो प्लस वन, ठीक है। और एक बात आप देख रहे होंगे यहाँ पर भी एन प्लस पॉजिटिव में है और यहाँ एन निगेटिव में है तो ये कैंसिल आउट हो जाएगा, केवल बचेगा थ्री, और यहाँ पे जो माइनस एन है वो निगेटिव है और ये पॉजिटिव है, दोनों कैंसिल आउट हो जाएंगे। तो यहाँ बचेगा केवल थ्री, क्योंकि थ्री का पावर वन है तो वन हम लिखें चाहे ना लिखें। यहाँ बचा नाइन और नाइन का पावर है वन और वन टू, नाइन पावर टू हो जाएगा। मतलब कि इसको सॉल्व जब करेंगे करेंगे हम यहाँ पर तो मिलेगा हमें नाइन इंटू नाइन नाइन जा एट्टी वन, और यदि मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री वन जा थ्री ट्वेंटी फोर, 243 यही हमारा सिंप्लीफाइड वर्जन आएगा, तो यही हमारा आंसर है। question 7 का सेकंड पार्ट आपका है five into twenty five to the power n plus one minus twenty five multiplied by five to the power two n whole upon five to the power one means five है ये, multiplied by five to the power two n plus three minus twenty five to the power n plus one. इसको सॉल्व करने का जो मेन थिंकिंग जो प्रोसेस है वो ये है कि न्यूमरेटर में देखिए, आप ध्यान से देख सकते हैं यहाँ पे दो टर्म्स दिया हुआ है, एक ये और एक ये, और डिनोमिनेटर में भी दो टर्म्स दिया हुआ है, एक आपका ये और एक ये। तो जब दो दो टर्म्स दिया हो और उसमें एक वेरिएबल भी हो, जैसे देखिए एन क्या है, वेरिएबल है, तो हमें क्या करना पड़ेगा कि वेरिएबल वाला टर्म को बाहर निकालना होगा, तभी हम सॉल्व कर पाएंगे इस तरह के क्वेश्चन को, मतलब सिंप्लीफाई तभी कर पाएंगे। तो क्या कहने का मतलब है, मैं क्या कह रहा हूँ, हमें क्या करना है कि हर हाल में एन को बाहर निकालना है। तो हम करेंगे क्या, सिंपली ये करेंगे कि फाइव मल्टीप्लाइड बाई, यहाँ पर हम करेंगे ऐसे twenty five to the power n multiplied by twenty five. क्या हम इसको ऐसा ले सकते हैं, मतलब केवल twenty five to the power n plus one को लिखे हैं twenty five to the power n multiplied by twenty five, बिल्कुल लिख सकते हैं, क्योंकि हम यदि सॉल्व करके सॉल्व करेंगे इसको तो इतना आ जाएगा फिर से, मतलब कि पावर वन है इसका, दोनों ऐड हो जाएगा तो फिर से इतना आ जाएगा, है कि नहीं, दोनों का बेस बराबर है। तो हम जो क्या किए हैं कि यहाँ पर इसको ब्रेक करके ऐसा लिख दिए हैं, ठीक है। कुल मिलाकर के आप समझ सकते हैं यहाँ पर कि यदि m प्लस वन होता है तो हम इसको ब्रेक कर सकते हैं a to the power m multiplied by a में, ठीक है। मतलब कि ठीक ऐसे ही जैसे यहाँ पे हुआ है ठीक वैसे ही यहाँ पर ऐसे कर दिए हैं। माइनस, अब यहाँ पर भी हम देखेंगे कि twenty five to the power n यदि यहाँ है तो इधर भी हम twenty five to the power n कैसे लाएं, तो बहुत आसान है लाना। क्या करना होगा कि ट्वेंटी फाइव को हम सेपरेट रखेंगे। देखिए ट्वेंटी फाइव के पावर में एन नहीं है, हम इसको छुएंगे भी नहीं, छोड़ देंगे ऐसे ही। यहाँ पर देखना है, यहाँ पर एन पावर है, लेकिन फाइव टू द पावर ये टू भी है, मतलब टू से मल्टीप्लाई किया गया है एन में। तो आप पढ़े होंगे कि ए टू द पावर यदि एम इंटू एन रहेगा तो इसको हम ऐसा लिख सकते हैं a to the power n whole to the power n, है कि नहीं, a to the power m whole to the power n, ऐसा। ठीक वही काम यहाँ भी करेंगे, तो मल्टीप्लाइड बाई यहाँ लिख सकते हैं five to the power two whole to the power n, ठीक है, होल अपान, यहाँ भी वही काम करेंगे, हम देखेंगे कि क्या कॉमन ले लें, कैसे कॉमन लें, ठीक है। तो हम अलग अलग कर लेंगे पहले, देखिए फाइव मल्टीप्लाइड बाई, यहाँ पर इसको ब्रेक कर देंगे दो भागों में, एक टू एन वाला टर्म लेंगे और एक थ्री वाला, ठीक है। मतलब कहने का ये है कि फाइव टू दी पावर हम लिख सकते हैं two n multiplied by five to the power three इसको। अब यहाँ पर twenty five to the power n plus one है तो यहाँ लिख देंगे twenty five to the power n यहाँ पर, और वन को ब्रेक करेंगे तो मल्टीप्लाई हो जाएगा ट्वेंटी फाइव से, क्योंकि twenty five to the power n हो जाएगा और twenty five to the power one हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है, ये वन है। ओके, फाइनली हम क्या करना चाहते हैं, twenty five to the power n को बाहर निकालना चाहते हैं, इसीलिए हर जगह सारे टर्म्स को, सारे टर्म्स के अंदर हम 25 टू द पावर एन ला रहे हैं। तो यहाँ भी आ चुका है, यहाँ भी आ जाएगा और यहाँ भी आ जाएगा और यहाँ भी आ जाएगा। कैसे आएगा समझिए। देखिए 25 5 जा कितना होता है, 125, okay, multiplied by 25 to the power n minus. अब यहाँ पर देखिए 5 स्क्वायर है, मतलब 25 टू द पावर एन हो जाएगा ये। 25 मल्टीप्लाइड बाई ये हो जाएगा 25 to the power n whole upon, नीचे भी हम देखेंगे कि कैसे करेंगे। देखिए यहाँ पे हो जाएगा 5 मल्टीप्लाइड बाई ये 5 to the power two n जो है इसको हम लिख सकते हैं 25 टू द पावर एन, है कि नहीं, क्योंकि हम 5 का स्क्वायर यहाँ पे कर सकते हैं उसका पावर एन ले सकते हैं, multiplied by 5 cube means, तो 5 का क्यूब का मतलब हो गया 125 माइनस यहाँ पे तो 25 to the power n already आ चुका है, तो यहाँ पे कुछ करना नहीं है, हमने ऐसा लिख दिया। अब देखिए ऊपर वाले में से 25 to the power n common ले सकते हैं, मतलब यहाँ पर इस वाले टर्म में ये आपका 25 टू द पावर एन है और इस वाले पूरे टर्म में 25 टू द पावर एन यहाँ भी है, तो इसको हम कॉमन ले सकते हैं, means 25 to the power n और इन ब्रैकेट में जो बचेगा वो बचेगा 125 माइनस 25 होल अपान। अब नीचे वाले में से भी हम 25 to the power n common ले सकते हैं, मतलब ये जो है 25 टू द पावर एन यदि कॉमन लेंगे तो यहाँ बचेगा क्या, 5 बचेगा और 125 बचेगा, दोनों मल्टीप्लाई कर दीजिए, 625 माइनस, अब यहाँ पर क्या करना है कि 25 यहाँ पे माइनस करना पड़ेगा, ठीक है, ओके। अब यहाँ पर 25 to the power n है, 25 टू द पावर एन जो है कैंसिल आउट हो जाएंगे। अब यहाँ पर हम माइनस करके देखिए यहाँ पर एक बात हुई है, 25 टू द पावर एन जो वेरिएबल है ये कैंसिल आउट हो चुका, मतलब कि इसमें वेरिएबल एन नहीं है, इसीलिए ये सिंप्लीफाई होकर के एक, एक सिंपल सा एक नंबर दे देगा, ठीक है। 125 में से माइनस करेंगे 25 तो मिल जाएगा 100 अपान 625 में से 25 माइनस करेंगे तो मिल जाएगा 600 एंड सॉल्व करने पर 0 0 0 0 कैंसिल हो जाएगा, मतलब मिल जाएगा 1 upon six and this is your answer. Okay, तो यहाँ पर आ गया थर्ड पार्ट आप question number 7, five to the power n plus three minus six times five to the power n plus one whole upon nine into five to the power n minus two to the power two multiplied by five to the power n. अब यहाँ पर भी ठीक वैसे ही करेंगे जैसे क्वेश्चन नंबर सेकंड में किए थे। देखिए इस टर्म में five to the power n plus three है, तो हम five to the power n इसको लिख सकते हैं five to the power n multiplied by five to the power three, ठीक है, माइनस सिक्स मल्टीप्लाइड बाई, इसको भी अलग कर सकते हैं सेपरेट, तो ये मिल जाएगा आपको five to the power n multiplied by five to the power one. अब यहाँ से नीचे आप करेंगे, देखिए नीचे में तो five to the power n यहाँ भी दिया हुआ है, five to the power n यहाँ भी दिया हुआ है, तो सिंपली आप five to the power n common ले सकते हैं। एन माइनस यहाँ पे कर दीजिए फोर, फोर टाइम्स मैंने four multiplied by five to the power n. अब देखिए यहाँ पर कॉमन ले लेते हैं, देखिए five to the power n यहाँ है और five to the power n यहाँ भी है, दैट कॉमन ले लीजिए। उसके बाद से यहाँ पर देखिए फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी फाइव फाइव जा वन ट्वेंटी फाइव, ठीक है, माइनस यहाँ पर देखिए सिक्स फाइव जा क्या होता है थर्टी होल अपान, यहाँ पर देखिए five to the power n यहाँ है और five to the power n यहाँ भी है, कॉमन हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पर जाएगा nine minus four, nine minus four. अब देखिए यहाँ पर five to the power n common हो चुका है, ये भी कॉमन है, तो ये दोनों कैंसिल आउट हो जाएंगे। और नॉर्मली अब यहाँ पर माइनस कर देंगे, one twenty five minus thirty, तो ये आएगा ninety five, ninety five divided by nine minus four क्या आ जाएगा, फाइव आ जाएगा। अब यहाँ पे कैंसिल आउट हो सकता है, फाइव वन जा फाइव एंड फाइव वन जा फाइव, फोर्टी फाइव हो जाएगा, फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव, मीन्स आ जाएगा नाइनटीन। तो ये आपका हो गया सिंप्लीफाइड हो गया है ये, ये पूरा एक्सप्रेशन और ये सिंपल आ गया नाइनटीन एक नंबर। ओके, तो आपका question number four means fourth part of question number seven आपका मैंने यहाँ पे लिख दिया है। अब ध्यान समझिएगा, इसको भी वैसे ही करेंगे जैसे हम लोगों ने सेकेंड थर्ड पार्ट को किया था। तो क्या करना है यहाँ पर, सिक्स मल्टीप्लाइड बाई, देखिए यहाँ कुछ नहीं तो मल्टीप्लाई है बिल्कुल, eight to the power n plus one है, तो इसको हम ब्रेक कर सकते हैं दो भागों में, means eight to the power n आ जाएगा मल्टीप्लाइड बाई एट। तो अब यहाँ पर प्लस, देखिए इधर भी हमें eight to the power n लाना है, ठीक है, यहाँ पर इस तरह से लिखा हुआ है two to the power three n minus two, इसको हम इस तरीके से सॉल्व करेंगे कि eight to the power n इसमें से अलग हो जाए, तो बिल्कुल हो सकता है। कैसे करेंगे, देखिए सिक्सटीन मल्टीप्लाइड बाई, यहाँ पर लिखना पड़ेगा अलग अलग, देखिए two to the power three n multiplied by two to the power minus two, है ना, इसको अलग अलग कर दिया ऐसे, ये दोनों अलग हो सकता है माइनस में भी, ठीक इसी रूल से, ठीक है। अब यहाँ भी करेंगे तो टेन मल्टीप्लाइड बाई, देखिए टू टू दी पावर यहाँ कर लेंगे, two to the power three n अलग हो जाएगा बिल्कुल, multiplied by two to the power one means two रहेगा, माइनस यहाँ पर तो eight to the power n है ही, तो seven multiplied by eight to the power n already exist. अब यहाँ पर सॉल्व करेंगे, eight to the power n यहाँ आ गया, मल्टीप्लाई कर दीजिए नंबर्स को, एट एट सिक्स जा, देखिए इसको इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए, क्या मिलेगा forty eight into eight to the power n plus, यहाँ पर सॉल्व करना होगा, देखिए सिक्सटीन और यहाँ two to the power three का होल एन ले सकते हैं, मतलब टू टू दी पावर जो थ्री एन है इसको मैं ले सकता हूँ टू टू दी पावर थ्री का होल पावर एन, और टू टू दी पावर थ्री का मतलब क्या होता है एट होता है, और eight to the power n हो जाएगा ये, राइट। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं डायरेक्टली कि सिक्सटीन इंटू यहाँ पर eight to the power n हो जाएगा, मल्टीप्लाइड बाई देखिए two to the power minus two का मतलब हो गया वन अपान टू का पावर टू, और वन अपान टू का पावर टू का मतलब क्या होगा फोर हो गया, तो यहाँ पर लिख सकते हैं डायरेक्टली हम फोर, ठीक है, या बाद में भी लिख सकते हैं। तो खैर चलिए यहाँ पे हो जाएगा देखिए टेन टू जा ट्वेंटी, ये, और two to the power three n, जैसे यहाँ पे किए थे eight to the power n, वैसे ही two to the power three n का वैल्यू यहाँ पे हो जाएगा eight to the power n, फिर हो जाएगा minus seven multiplied by eight to the power n, right. अब यहाँ पर क्या करना है कि दोनों में से eight to the power n common लीजिए, कॉमन लेंगे तो यहाँ बचेगा फोर्टी एट प्लस यहाँ बचेगा sixteen multiplied by one upon four. अब यहाँ पे हो जाएगा देखिए eight to the power n, यहाँ भी कॉमन लेना होगा तो यहाँ बचेगा ट्वेंटी माइनस सेवन। अब यहाँ से हम कैंसिल आउट कर देंगे, फोर वन जा फोर एंड फोर फोर जा सिक्सटीन, तो फोर इसमें ऐड होगा फिफ्टी टू आएगा, और यहाँ पे एट एन एट एन भी कैंसिल आउट हो जाएगा, और यहाँ ऐड करेंगे तो कितना आएगा फिफ्टी टू होगा, अपान यहाँ पे हो जाएगा twenty minus seven means thirteen, और थर्टीन का टेबल पढ़ेंगे आप तो थर्टीन या थर्टीन, थर्टीन फोर जो होता है फिफ्टी टू, मीन्स आ गया हमारा four. This is your answer.